Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हमारा चैप्टर चल रहा था राजस्थान के प्रमुख त्योहार, तो जिसमें हमने पढ़ लिए थे सावन में आने वाले, भादों में आश्विन, कार्तिक, माघ, पौष, माघ और फागुन, इनमें आने वाले त्योहारों के बारे में हमने डिटेल में जान लिया है। तो तीन चीजें जो है मैंने आपको बताई थी, याद रखनी है त्योहारों के संबंध में कि कौन सा त्योहार किस माह में, किस तिथि में आता है और वह त्योहार जो है वो किस लिए जाना जाता है। ठीक है, तो चलिए उसके आगे जो स्टार्ट करते हैं हम लोग। आज हम पढ़ेंगे चैत्र माह में आने वाले त्योहार। तो चैत्र में शुरुआत हो जाती है गणगौर पूजन के त्योहार से। तो मैंने आपको बताया था कि राजस्थान में एक कहावत जो है प्रचलित है कि तीज त्योहारा बावरी ले डूबी गणगौर, यानी कि सावन की तीज से त्योहार प्रारंभ हो जाते हैं और गणगौर की समाप्ति पर इनका हो जाता है अंत, त्योहारों का अंत हो जाता है। तो गणगौर पूजन जो है 16 दिन तक मनाया जाने वाला त्योहार है। इसका प्रारंभ होता है चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से। ध्यान दें, गणगौर पूजन प्रारंभ होता है चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से। ठीक है, उसके बाद जो है 16 दिन जो है पूजन होता है और उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे कि चैत्र शुक्ल तृतीया तक गणगौर का पूजन जो है किया जाता है। नेक्स्ट देखें धुलंडी। तो धुलंडी जो कि फागुन में जब होली आई थी तो फागुन की पूर्णिमा को हमने क्या मनाई थी? होली मनाई थी, होली का दहन किया था। ठीक है, तो उस दहन के बाद चैत्र कृष्ण प्रतिपदा को राख की पूजा की जाती है। जो होली का दहन किया था तो वहां पर जो राख इकट्ठी होती है उसकी क्या की जाती है? पूजा की जाती है। और इसी दिन जो है हम लोग होली खेलते हैं। होली कब खेली जाती है? चैत्र कृष्ण प्रतिपदा को। जबकि होली का दहन कब किया जाता है? फागुन की पूर्णिमा को। तो ये दोनों चीजें भी आप ध्यान में रखें। नेक्स्ट देखिए, इसी दिन चैत्र कृष्ण प्रतिपदा को बादशाह मेला लगता है और बादशाह की सवारी ब्यावर अजमेर की प्रसिद्ध है। ठीक है, चैत्र कृष्ण प्रतिपदा को ही बादशाह मेला लगता है और ब्यावर अजमेर में बादशाह की सवारी जो है फेमस है। वहीं पर फूल डोल मेला जो है शाहपुरा भीलवाड़ा का, वह भी चैत्र कृष्ण प्रतिपदा को मेला जो है इसका आयोजन किया जाता है। और ये जो मेला है फूल डोल मेला किससे संबंधित है? राम स्नेही संप्रदाय से संबंधित है। ठीक है।
फिर देखिए, हमने देखा कि चैत्र कृष्ण प्रतिपदा को तीन त्योहार जो है मनाए जाते हैं। एक तो गणगौर का प्रारंभ जो है वह हो जाता है, दूसरा धुलंडी जो है वह मनाई जाती है, तीसरा बादशाह मेला या फूल डोल मेला जो है वह भी इसी दिन लगता है। उसके बाद देखते हैं त्योहार जो है शीतला अष्टमी। तो शीतला अष्टमी अष्टमी के दिन इस त्योहार को मनाते हैं, चैत्र कृष्ण अष्टमी को। तो अभी देखिए कृष्ण पक्ष में ही ये त्योहार चल रहे हैं चैत्र के। और कृष्ण पक्ष क्या था मैंने आपको बताया था, घटते चाँद का पखवाड़ा, ठीक है, चाँद जो है जो है धीरे धीरे घटता है। तो शीतला अष्टमी भी चैत्र कृष्ण अष्टमी को मनाई जाती है। घुड़ला त्योहार, तो घुड़ला त्योहार जो है चैत्र कृष्ण अष्टमी से चैत्र शुक्ल तृतीया तक मनाया जाता है। तो ये जो घुड़ला त्योहार है ये क्यों मनाया जाता है, तो यहाँ इसके पीछे भी एक स्टोरी है और वो क्या है कि गणगौर के पूजन के लिए जो मैंने आपको बताया कि गणगौर का पूजन प्रारंभ हो जाता है चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से। तो गणगौर के पूजन के लिए कुछ कन्याएँ यानी 200 के लगभग जो कुंवारी कन्याएँ थी वो गणगौर की पूजा करने के लिए जा रही थी। तो रास्ते में अजमेर के मल्लू खां का सेनापति होता है घुड़ला खां। तो ये क्या करता है, उन कुंवारी कन्याओं को जो कि गणगौर की पूजा कर रही थी, व्रत में थी, उनको अगवा कर लेता है, ठीक है। तो वहीं पर पता लगता है सातल देव को, सातल देव जो कि जोधपुर के शासक हैं, ठीक है। तो इनको जैसे ही पता लगता है तो वो क्या करते हैं, इस घुड़ला खां का करते हैं पीछा और इसे पीछा करके इसको रोकते हैं और इन दोनों के बीच में क्या होता है, युद्ध होता है। तो सातल देव के द्वारा घुड़ला खां जो है इनका सर जो है धड़ से अलग कर दिया जाता है और उन बच्चियों को सर जो है सौंप दिया जाता है। तो बच्चियाँ जो हैं वो घुड़ला खां के सर को घड़े पर रखकर और उस घड़े में जितने घाव घुड़ला खां के शरीर में हुए थे उस घड़े में उतने ही करती हैं वो छेद, ठीक है। और फिर पूरे गाँव में घुमाया जाता है और हर घर में रोशनी जलाई जाती है। तो इस वजह वजह से घुड़ला खां जो है इसी के लिए जो है घुड़ला त्योहार जो है वो मनाया जाता है, ठीक है। तो ये जो है कहानी थी और ये कहानी जो है वो बिल्कुल रियल की कहानी है। तो तभी से जो है परंपरा चली आ रही है कि चैत्र कृष्ण अष्टमी से चैत्र शुक्ल तृतीया तक घुड़ला त्योहार मनाया जाता है। तो उस मटके में पापी जो था, दुष्ट जो था घुड़ला खां, उसके स्थान पर दीपक रखकर उसी को जो है वो पूजने लग गए।
नेक्स्ट देखिए, हिंदू नव वर्ष और हिंदू नव वर्ष प्रारंभ होता है, नवरात्र प्रारंभ होती है इस दिन और बासंतीय नवरात्रि भी इसको कहा जाता है। तो हिंदू नव वर्ष कब प्रारंभ होता है? चैत्र शुक्ल प्रथम से प्रारंभ हो जाता है। तो हिंदुओं के जो त्योहार हैं कहाँ से प्रारंभ होते हैं? चैत्र शुक्ल प्रथम से प्रारंभ होते हैं, क्योंकि प्रथम महीना कौन सा है? चैत्र का है, ठीक है। चैत्र, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, माघ, पौष, माघ, फागुन, ठीक है। और मैंने आपको क्या बताया था कि राजस्थान में त्योहार जो है प्रारंभ होते हैं छोटी तीज से और गणगौर पर होती है उनकी समाप्ति। तो यहाँ हिंदू नववर्ष जो है चैत्र शुक्ल प्रथम को यहाँ मनाया जाता है और कहते भी हैं पुराणों में कि ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना जो है इस दिन की थी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सिंजारा। तो देखिए गणगौर से पहले और तीज से पहले सिंजारा आता है। सिंजारे में क्या आता है? इसमें जो है जो भी मेकअप का सामान होता है और जो नए वस्त्र होते हैं, लड़कियाँ और जो बहुएँ होती हैं तो उनके यहाँ से जो है सिंजारा आता है। जो भी मांगलिक कार्य के लिए जो भी सामान होता है वो सभी जो है भेजा जाता है, ठीक है। तो ये एक शगुन का सामान होता है। उसके बाद जो है गणगौर का त्योहार जो है मनाया जाता है। तो प्रारंभ तो हो गया था चैत्र कृष्ण प्रथम से, उसके बाद चैत्र शुक्ल तृतीय तक गणगौर का त्योहार जो है वह चलता है। और राजस्थान का सबसे प्रमुख त्योहार है गणगौर का त्योहार। तो यहाँ गण गौर, तो गण का अर्थ है शिव और गौर यानी गौरी का अर्थ है पार्वती। तो शिव और पार्वती की जो है यहाँ पर आराधना की जाती है, ठीक है। इस अवसर पर शिव और पार्वती की आराधना के द्वारा जो अविवाहित लड़कियाँ हैं वो अपने लिए योग्य वर मांगती हैं। वहीं पर जो विवाहित स्त्रियाँ होती हैं वो अखंड सुहाग की कामना करती हैं। तो इस मौके पर होली की राख के पिंड बनाकर जौ के अंकुर के साथ जो है इनका पूजन किया जाता है। जो अविवाहित लड़कियाँ हैं वो जाती हैं बाग बगीचों में और फूल वगैरह इकट्ठा करती हैं, सजाती हैं उस कलश को और गणगौर के गीत गाते हुए अपने घर में लेकर आती हैं, ठीक है। और गणगौर का त्योहार जो कि मैंने आपको बताया शिव पार्वती के रूप में ईसर जी और गणगौर की प्रतिमाओं के पूजन द्वारा मनाया जाता है। तो इसके लिए भी एक कहानी है कि इस दिन पार्वती जी का गौना हुआ था। तो ऐसा जो है मान्यता चली आ रही है कि पार्वती जी के गौने या अपने पिता के घर वापस लौटने के उपलक्ष्य में उनकी जो सहेलियाँ थीं उन्होंने उनके लिए स्वागत गान जो है वह गाया था और त्योहार जो है मनाया था। तो इस उपलक्ष्य में जो स्त्रियाँ हैं अब तक गणगौर की लकड़ी की प्रतिमा जो है उनको सजाती हैं, मिट्टी की प्रतिमाओं के साथ जो है क्या करती हैं, पूजन करती हैं और उसके बाद जो है गीत वगैरह गाती हुई मिट्टी की प्रतिमाओं को विसर्जित करके और काष्ठ की प्रतिमा को, लकड़ी की प्रतिमा को अपने घर में दोबारा से वापस लाकर उसे स्थापित कर देती हैं। तो अविवाहित लड़कियाँ जो हैं अपने लिए योग्य वर की कामना करती हैं, वहीं पर विवाहित जो हैं अखंड सुहाग की कामना करती हैं, इसलिए ये त्योहार मनाया जाता है। और देखिए सबसे इंपॉर्टेंट लाइन क्या है कि सर्वाधिक गीतों वाला त्योहार है गणगौर का त्योहार। राजस्थान का सबसे प्रमुख त्योहार माना जाता है गणगौर का त्योहार। वैसे तो सभी त्योहारों की अपनी अपनी जो है महत्व है, लेकिन राजस्थान में गणगौर का त्योहार जो है वो सर्वाधिक लंबा चलने वाला और सर्वाधिक गीतों वाला त्योहार है। गुलाबी गणगौर जो है नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है। कहाँ की प्रसिद्ध है गुलाबी गणगौर? नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है। बिना ईशर की गणगौर जैसलमेर की प्रसिद्ध है। ठीक है, इंपॉर्टेंट लाइन है, कहाँ की गणगौर जो बिना ईशर की है कहाँ की प्रसिद्ध है? जैसलमेर की प्रसिद्ध है। वहीं पर जयपुर, उदयपुर की गणगौर की सवारी भी प्रसिद्ध है। ठीक है, इस त्योहार को जोधपुर में भी, जयपुर, उदयपुर, कोटा, यहाँ सभी में ही बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। पूछा जाता है कि सवारी कहाँ की प्रसिद्ध है गणगौर की, तो जयपुर और उदयपुर की जो गणगौर की सवारी है वह बहुत प्रसिद्ध है। ठीक है, और जब ये सवारी निकल रही होती है तो जो बच्चे होते हैं, महिलाएँ होती हैं, तो वो बहुत अच्छे से नए वस्त्र वगैरह पहनकर और गणगौर की सवारी जो है देखते हैं। इस सवारी में तोप के धमाके होते हैं, नगाड़े की आवाज होती है। ठीक है, राजप्रासाद से प्रारंभ होकर पिछोला झील के गणगौर घाट तक सवारी बड़ी धूमधाम से पहुँचती है। तो जिस तरीके से एक कन्या का विवाह होता है उसी तरीके से बड़ी धूमधाम से जब कन्या को वापस लेकर आते हैं तो क्या होता है, मांगलिक गीत गाए जाते हैं, नए वस्त्र वगैरह पहने जाते हैं, धमाके किए जाते हैं, नगाड़े बजाए जाते हैं। तो उसी तरीके से उदयपुर में राजप्रसाद से प्रारंभ होकर और पिछोला झील के गणगौर घाट तक सवारी जो है वो बहुत ही बड़ी धूमधाम से पहुँचती है। ठीक है, उसके बाद देखिए रामनवमी, तो इसमें याद रखना है कि चैत्र शुक्ल नवमी को रामनवमी मनाते हैं हम। क्यों मनाते हैं? क्योंकि इस दिन भगवान राम जी का जन्म हुआ था। हनुमान जयंती, हनुमान जयंती चैत्र पूर्णिमा को मनाई जाती है।
नेक्स्ट देखें, आखा तीज या अबूझ शावा या अक्षय तृतीया। तो बैसाख शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है आखा तीज। सबसे ज़्यादा जो है बाल विवाह जो है वो इसी दिन होते हैं, ठीक है? सर्वाधिक बाल विवाह यदि आपने देखे हैं तो सबसे ज़्यादा इसी दिन होते हैं, वैशाख शुक्ल तृतीया को कहते हैं क्या है, अबूझ सावा है, ठीक है? और बीकानेर का जो स्थापना दिवस है वह भी अक्षय तृतीया के दिन ही हुआ था। उसके बाद देखिए बुद्ध पूर्णिमा, तो बैसाख पूर्णिमा को महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था और इसी दिन जो है उन्हें ज्ञान की प्राप्ति भी हुई थी और इसी दिन जो है उनका महानिर्वाण भी हुआ था। तो इस वजह से वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है। और नोट में देखिए कि धींगा गणगौर जो है वो वैशाख कृष्ण तृतीया को मनाई जाती है, तो इसको भी थोड़ा ध्यान में रखें। उसके बाद देखें वट सावित्री व्रत या जिसे बड़ मावस भी कहते हैं और सावित्री पूजा जो है इस दिन की जाती है, ठीक है। और ये जो व्रत है ये संतान की प्राप्ति में सहायता देने वाला ये व्रत जो है माना जाता है। और देखिए इस व्रत की जो तिथि है इसके बारे में अलग-अलग मत हैं, लेकिन याद रखें ज्येष्ठ कृष्ण अमावस्या को वट सावित्री व्रत जो है इसका पूजन किया जाता है, ठीक है। कहीं-कहीं पर आपको ज्येष्ठ मास की जो शुक्ल पक्ष जो है, जो प्रारंभ हो जाता है शुक्ल पक्ष, तब माना जाता है, ठीक है। तो थोड़ा ये ध्यान में रखें। निर्जला एकादशी, निर्जला यानी जल नहीं पीना, ऐसा होने वाला व्रत। तो निर्जला एकादशी ज्येष्ठ शुक्ल एकादशी को मनाई जाती है। तो इस दिन जो है स्त्रियाँ पुरुष दोनों ही इसको मिलकर व्रत करते हैं और जिससे कि भगवान जो है उनकी जो कृपा जो है वो बनी रहे, इसलिए निर्जला एकादशी का व्रत किया जाता है। और ये जो व्रत है वो बहुत ही कठिन माना जाता है, क्योंकि जल जो है इसका यहाँ पर क्या होता है, निषेध होता है, ठीक है, जल नहीं पीना होता है। देवशयनी ग्यारस, तो हमने देखा था कि देव उठनी एकादशी जो है वो कब मनाई जाती है, कार्तिक शुक्ल एकादशी को मनाई जाती है देव उठनी एकादशी। तो वहाँ से मांगलिक कार्य जो है प्रारंभ हो जाते हैं। उसके बाद जो आषाढ़ में जो देवशयनी एकादशी आती है, आषाढ़ शुक्ल एकादशी को, ठीक है, ये ध्यान में रखने। कार्तिक में, कार्तिक की जो शुक्ल एकादशी है उस वक्त क्या होता है, देव उठते हैं यानी मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। और आषाढ़ शुक्ल एकादशी को देवशयनी यानी देव सो जाते हैं। तो इस दिन देवता चार माह के लिए सो जाते हैं और जो मांगलिक कार्य प्रारंभ हुए थे कार्तिक में वो अब हो जाते हैं बंद। तो शादी ब्याह जो है इस वक्त बंद कर दिए जाते हैं।
नेक्स्ट देखें गुरु पूर्णिमा। तो गुरु पूर्णिमा आषाढ़ पूर्णिमा को मनाई जाती है और इस दिन जो है जिन्होंने अपने गुरु जो है वो बनाए होते हैं तो वो लोग अपने अपने गुरु का पूजन जो है इस दिन करते हैं, ठीक है, गुरु पूर्णिमा के दिन। तो देखिए हिंदुओं के 12 माह में आने वाले सभी त्योहार हमने पढ़ लिए हैं, जिसमें मैंने आपको बताया एक तो सीक्वेंस आप ध्यान में रखें कि माह कौन कौन से हैं, चैत्र बैसाख जेठ आषाढ़, सावन भादो आश्विन कार्तिक, माघ पौष माघ फागुन। तो ठीक है, चार चार करके जो है ये ध्यान में रख सकते हैं। और कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष मैंने आपको बताया, कृष्ण पक्ष यानी घटते चांद का पखवाड़ा और शुक्ल पक्ष बढ़ते चांद का पखवाड़ा, ठीक है। इस तरीके से यदि आप त्योहारों को याद रखेंगे तो आपको ये याद आ जाएंगे। उसके बाद देखिए जैन धर्म के त्योहार। तो जैन धर्म के त्योहार है महावीर जयंती, चैत्र शुक्ल त्रयोदशी को मनाई जाती है महावीर जयंती। महावीर स्वामी जैन धर्म के अंतिम व चौबीसवें तीर्थकर हुए थे और इनका जन्म इसी दिन हुआ चैत्र शुक्ल त्रयोदशी को, इसीलिए महावीर जयंती मनाई जाती है इस दिन। इस दिन जयपुर में विशाल जुलूस निकाला जाता है और करौली में महावीर जी का जो मेला है वह प्रसिद्ध है, ठीक है। महावीर जयंती कब मनाई जाती है? चैत्र शुक्ल त्रयोदशी को, और करौली में महावीर जी का मेला लगता है। ऋषभ देव जयंती, ऋषभ देव जयंती चैत्र कृष्ण नवमी को मनाई जाती है। तो एक लाइन जो है वो आप याद रखेंगे। क्षमापणी पर्व, आश्विन कृष्ण प्रथमा को क्षमापणी पर्व जो है वो मनाया जाता है और इस दिन क्षमा मांगी जाती है। इस दिन जैन अनुयायी एक दूसरे के पास जाते हैं और साल भर की जो भी गलतियां होती हैं तो उनकी क्षमा मांगते हैं। तो जिस तरीके से हिंदुओं में होली ऐसा त्योहार आता है जिसमें सभी अपनी गलतियों को माफ करके एक दूसरे के गले लगते हैं, एक दूसरे के गुलाल है रंग जो है लगाते हैं, उसी तरीके से जैनों का जो त्योहार है क्षमापणी पर्व, इसमें जो है अपनी गलतियों की माफी मांगी जाती है। उसके बाद देखिए इस पर्व के बारे में कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि पर्युषण पर्व जो है कब मनाया जाता है, तो भाद्रपद कृष्ण द्वादशी से लेकर भाद्रपद शुक्ल पंचमी तक मनाया जाता है पर्युषण पर्व। और ये जैनों का त्योहार है, जैन धर्म का महापर्व कहा जाता है पर्युषण पर्व, ठीक है। पर्युषण का जो अंतिम दिन है वह संवत्सरी कहलाता है, ठीक है, ध्यान में रखें, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है। पर्युषण का अंतिम दिन क्या कहलाता है? संवत्सरी कहलाता है, ठीक है, यह पूछा भी जा चुका है एग्जाम में।
उसके बाद देखिए सिखों के त्योहार हैं और मुस्लिमों के त्योहार हैं, ईसाइयों के त्योहार हैं, तो जिनको अगले वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। वीडियो जो है वो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो आप लोगों को समझने में भी मुश्किल होगी। तो जो भी डेली पढ़ाया जाता है इसको आप एक बार जो है रिवाइज जरूर करें, ठीक है। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को मिल जाएगी जैसे ही त्योहार जो है ये पूरे कंप्लीट हो जाएँगे। तो आपका काम है जैसे ही पढ़ लेते हो वैसे ही इसको रिवाइज करिए, जिससे कि ये ना भूलो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.